So hey guys welcome to UPSC CDS आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो इस बार fail हो गए हैं UPSC CDS में, उनके बारे में। तो गाइस सबसे पहली बात तो आप UPSC CDS की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप लोग कोई आम लोग नहीं हैं, मतलब स्पेशल हैं, ठीक है। जहाँ पे आपको पता है ऑलरेडी कि साढ़े तीन सौ वैकेंसी निकल रही हैं, जिसमें आपने भी एक डिसाइड कर रखा होगा कि I M A जाना है या ए एफ ए जाना है, ओ टी ए जाना है, ठीक है। और गर्ल्स के लिए तो ये और ज़्यादा अच्छी बात है कि केवल सत्रह वैकेंसी पे आप लोग फाइट कर रहे हैं, जिसमें से चार पांच वैकेंसी ऑलरेडी रिजर्व होती हैं। तो उस सारे इतने बड़े कंपटीशन में ये डिसाइड करना कि हाँ CDS का एग्ज़ाम देना है और उसे क्लियर करना है, ये कोई छोटी बड़ा डिसीजन नहीं है, आप स्पेशल हैं इसके लिए, ठीक है। और दूसरी बात ये कि CDS का एग्ज़ाम जो होता है वो मतलब कभी भी किस पैटर्न चेंज कर देता है, वहाँ पे आपको दिक्कत आ ही जाती है। इस बार मैथ्स जो है टफ बनाया था, एक्चुअली मैंने नहीं दिया था, जो भी रीज़न था, मैं बट बताता हूँ, CDS में फ़ेल होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, एक नॉर्मल सी बात है और मैक्सिमम बच्चे फ़ेल होते ही हैं, जाहिर सी बात है। अब कभी-कभी लगता है कि आपकी तैयारी हंड्रेड परसेंट नहीं है, फ़ेल हो जाते हो तो आपको दुख भी नहीं होता कि ठीक है भाई थोड़ी सी ये कमी रह गई थी इस वजह से फ़ेल हो गए। लेकिन I know कि कभी हम अपना हंड्रेड परसेंट भी देते हैं उसके बाद भी फ़ेल हो जाते हैं। जैसे कुछ लोगों ने आराम से जीएस अच्छे से करी होगी जितना वो कर सकते हैं, इंग्लिश भी बहुत अच्छे से करी होगी और जितना वो कर सकते हैं, और मैथ्स भी अच्छे से करा होगा। अब वो बाई चांस की बात है कि पैटर्न जो है पुराने पैटर्न पे फॉलो नहीं करा, तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, है ना। बट एक बात ध्यान रखिए, आपकी जो मेहनत है वो बेकार तो नहीं जाएगी, ठीक है। आपने वो सब जब कर रखा है ना, अभी मेरे को पता है फेल होने के बाद में अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं भी कर पा रहे हैं तो आपका माइंड डाइवर्ट हो रहा है, it's okay, normal है, है ना। इवन मैं खुद तीन बार CDS में फ़ेल हुआ था, फिर फोर्थ अटैम्प्ट में जाके मेरा CDS में पास हुआ, और फिर उस वो भी एसएसबी में स्किन आउट होने के लिए। तो बहुत दिक्कत होती है, सब लोग बोलने लग जाते हैं छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, तो बिल्कुल नहीं सुननी है आपको किसी की भी, छोड़ना तो बिल्कुल भी नहीं है। सिर्फ ये साबित करने के लिए कि आप कर सकते हैं, एक ट्राई और दे दीजिए मेरी तरफ से, बस। और इस बार अगर कोई भी कमी छूटी है, कोई भी एक इतनी सी भी, वो भी आप पूरा कर लीजिए, ठीक है। मेरे को पता है फिर से वही चीज़ें पढ़ने में जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं बोरिंग लगता है, तो आप उस चीज़ को बैन करके थोड़ा सा मॉक टेस्ट पे ध्यान दे लीजिए। अगर आपने मॉक टेस्ट भी दिए थे तो कुछ नया करिए, आपने प्रीवियस ईयर कोई छोड़ दिए थे तो वो कर लीजिए। अगर आपने सब कुछ किया है फिर भी हुआ है तो हो जाएगा यार अगली बार, बस उसे अच्छे से और ज़्यादा रिवाइज़ कर लीजिए। और इस बार जो पैटर्न आया उसी पैटर्न को सही से फॉलो करने की ज़रूरत है और कुछ नहीं। हाँ, इस टाइम पे एक ख्याल और आता है दिमाग में कि दो अटैम्प्ट हो गए, तीन अटैम्प्ट हो गए, मल्टीपल अटैम्प्ट्स हो गए और पास नहीं हो रहे हैं तो क्या कोर्स ले लेना चाहिए? कि फिर हमें अपने आप ही लग जाता है कि हाँ कोर्स ले लेना चाहिए, उससे पास हो जाएंगे। तो मैं फिर भी कहना चाहूँगा, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, वहाँ पे भी वही चांस है। कोर्स में हो सकता है आपने अपने नोट्स में ऐसी चीज़ें लिख रखी हो जो कोर्स में पढ़ाई ही नहीं है। और एक सिंपल सी बात मैं आपको बताना चाहूँ कि तो तीन महीने में, लाइक सितंबर में आपका एग्ज़ाम है, तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, चलो चार महीने हो गए। नहीं हो सकता भाई, नहीं हो सकता। ये तुम केवल सेल्फ स्टडी से कर सकते हो, ना कि किसी coaching के द्वारा दिए गए टास्क से कि उसने ये बोल दिया और वो ही आप करते जा रहे हैं, उसके बाद में आप पास हो जाएंगे। मेरे को तो नहीं लगता है ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी करेंगे तो चार महीने क्या तीन महीने में भी हो जाएगा। वो तब जब आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हों और आपने ऑलरेडी आप ये वाला अटैम्प्ट दे के आए हैं, इसमें भी आपने पढ़ाई करी है, तब तो और ज़्यादा ठीक है। और इस बार का अटैम्प्ट जो दे रहे हैं, आपने सीजीएल का फॉर्म ऑब्वियसली भरा ही होगा, ठीक है, तो उसको भी थोड़ा सा साइड में ज़रूर लेके चलिए, अगर सिर्फ आपको एक जॉब चाहिए तो, ठीक है। CDS की तैयारी करते में रिस्क आपका एक मेडिकल रिस्क भी होता है कि आपको पता ही नहीं है कोई ऐसी बीमारी है और फिर आप एसएसबी पास होकर मेडिकल में भी fail हो जाए। और मतलब जनरल सी बात कह रहा हूँ यार, कोई बहुत बड़ी बात नहीं कह रहा हूँ कि मेडिकल में भी बंदे fail होते हैं। मेरा एसएसबी मतलब ठीक है, मेरे को थर्ड अटैम्प्ट जब क्लियर हो गए थे तब फोर्थ अटैम्प्ट में, फोर्थ अटैम्प्ट करने से पहले मेरे को अपने हाथ जो है वो दिक्कत लगी, ठीक है। लेकिन वो चीज़ दिमाग में इतनी ज़्यादा हिट करी कि हाथ दिक्कत है, मतलब वही खान सर वाली प्रॉब्लम कि हाँ हाथ तो जो बेंड हो रहा है ये सीधा है, लेकिन ये वाला जो है बहुत केयरिंग जा रहा है, है ना, बहुत केयरिंग हो रहा है, तो वो मैं आउट हूँ इसमें, पक्का आउट हूँ, मुझे यकीन है। फिर भी मैंने फोर्थ अटैम्प्ट दिया सिर्फ इसलिए कि मैं क्लियर कर सकूँ और जो यूट्यूब चला रहा हूँ उस पर आप लोगों को कुछ भी बोल सकूँ, है ना, जवाब दे सकूँ कि हाँ हो सकता है। और फिर घर पे भी बोलते थे छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, तो उस चक्कर में मैंने मतलब दिया कुल मिला के उनको चुप करके जैसे भी करा करता रहा मैं। पर मैंने साइड बाई साइड बाकी जो एग्ज़ाम थे वो भी दिए, है ना। मतलब उस टाइम पे I think मेरे को लगता है लेखपाल का एग्ज़ाम भी था, बट मेरे को लगता था एक्चुअली मैंने लेखपाल का एग्ज़ाम छोड़ा है, हाँ। वो इसलिए क्योंकि पता था भर्ती तो ये कराने से रहे, नॉर्मल सी बात है, तीन चार साल में होगी तो हो ही जाएगी, और वही होता है। पर आप एक बार CDS में लग गए ना, आप मतलब ये मान लीजिए बहुत आगे जाएंगे, बहुत आगे, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाना है। रिजल्ट आया नॉर्मल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप कोशिश करिए मंडे से फिर से आप शुरू से शुरुआत कर सकें, संडे को ही अपना रूटीन बनाइए और पूरा फिर स्टार्टिंग से लग जाइए, है ना।
और मैं फिर भी कहना चाहूँगा, आप रिटर्न की तैयारी कर रहे हैं, आपने बहुत सारी तैयारी करी है, उसके बीच में आप इंग्लिश स्पीकिंग पर भी ध्यान दीजिए, क्योंकि एसएसबी में वही काम आने वाली है भाई साहब, वही काम आएगी। ठीक है, जैसे आपको लगता है आपकी तैयारी पूरी थी, एटी परसेंट थी, नाइन्टी परसेंट थी, नाइन्टी फाइव परसेंट थी, नाइन्टी एट परसेंट थी, जो भी थी, आप उसको तैयार करिए और साथ ही साथ में इंग्लिश स्पीकिंग पर भी ध्यान दीजिए। ठीक है, अगर आप इंग्लिश स्पीकिंग भी साथ में लेके चलेंगे तो एसएसबी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर नहीं दे रहे हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम देने के बाद भी आपको पाँच छः महीने का टाइम आराम से मिल जाएगा एसएसबी देने के लिए, अगर आप एएफए या ओटीए की तैयारी कर रहे हैं। आईएमए का एसएसबी जो है जल्दी हो जाता है, आईएनए का मेरे को आइडिया नहीं है एक्चुअली। ठीक है, फॉर्म जो है CDS के जल्दी आने वाले नोटिफिकेशन, अभी मैंने देखा नहीं कब का नोटिफिकेशन, लेकिन आप यूपीएससी की वेबसाइट से देख सकते हैं, या फिर मैं भी इस चैनल पे बता दूंगा नोटिफिकेशन कब आने वाला है। लेकिन ये तो फिक्स है आपका एग्ज़ाम सितंबर में है, डेट भी फिक्स है, I think चार सितंबर है, पता नहीं जो भी है, संडे वाले दिन देख लेना। तो अभी आप चिल मारिए, मतलब चिल तो नहीं मार सकते ऑब्वियसली, बुरा ही लगता है बार बार कौन ताने सुने इधर उधर से, ठीक है। लेकिन एक बार प्लीज़ कोशिश ज़रूर करिए CDS की भी, अगर आप फिजिकली मेंटली फिट हैं और मेडिकली भी, तो, तो आपको ट्राई करना ही चाहिए जब तक अटैम्प्ट है, हार तो बिल्कुल नहीं माननी है। ओके गाइस, बस ये है, अगर आपको लग रहा है कि एक परसेंट भी कमी छूट गई है इस बार, जो कि हमें ऑब्वियसली लगता है जब हम fail हो जाते हैं कि ये रह गया, वो रह गया, ये रह गया, वो रह गया, जब आप पास हो जाएंगे ना, तब भी अगर आप सोचेंगे तो भी आप यही सोचेंगे कि मैंने पढ़ा नहीं था, इस बार कैसे पास हो गया। तो ब-, बस उस टाइम पे वो होगा जो आपने पढ़ा है वो आ गया होगा एग्जाम में। इस बार ये हुआ है कि जो आपने पढ़ा था वो नहीं आया है और जो नहीं पढ़ा था वो आ गया है। सिंपल सा लॉजिक है। तो कुछ ना कुछ छूटने को ऐसे नहीं कहते कि हमारी तैयारी हंड्रेड परसेंट नहीं थी, वो नॉर्मल है। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये मेरे को करना चाहिए था, ये तो बेसिक ही था, ये भी नहीं करके आ पाया, तो गलत है, है ना। तो आपको वो भी क्लियर करना चाहिए, मेरा मानना यही है। और don't worry यार, होगा, ज़रूर होगा एग्ज़ाम क्लियर, ठीक है। और जिन लोगों ने एग्ज़ाम क्लियर किया है, एसएसबी देने जा रहे हैं, वो पूरे हक से एसएसबी दे के जाइए। आपको एक चांस मिला नहीं है, आपने खुद छीना है, ठीक है। आपने तैयारी करी है, मेहनत करी है, आपको चांस मिला है, वहाँ पे एकदम हक से जाइए, तैयारी करिए अपनी प्रॉपर एसएसबी की। पीपीडीटी पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। ओ आई है रीजनिंग, अगर आपने सीजीएल की रीजनिंग की तैयारी करी है तो वहाँ की रीजनिंग कुछ खास नहीं है, बिल्कुल ये मान लीजिए सीजीएल की रीजनिंग बट्टे आठ, इतनी सरल रीजनिंग आती है, वो है ना। वो आपके जो भी डाउट हैं वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, घबराने वाली बात कोई नहीं है। Better luck for next time, thank you.